हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे। तो Pharmacovigilance की जो रिक्वायरमेंट थी वो बहुत ज़्यादा आ रही थी, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट के मैसेज आ रहे थे, उसी के बेस पर हमने अपने Pharmacovigilance सब्जेक्ट को स्टार्ट कर दिया है। तो आपके भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस होंगे लेक्चर के रिगार्डिंग, हमें आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन भी शेयर करनी है जिसे हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो उसके लिए हम सेपरेट वीडियो बनाएंगे। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे अपने Pharmacovigilance सब्जेक्ट के बारे में। लेक्चर वीडियोस अब आपको डेली मिलती रहेगी, तो अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपके जो अपकमिंग वीडियोस हैं, क्योंकि अब लेक्चर तो डेली आने वाले हैं, तो उनकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके, इसलिए जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड बाय the way, आप सभी ने अपने थंबनेल पर तो देख ही लिया होगा, आज हम स्टार्ट करेंगे अपने Pharmacovigilance सब्जेक्ट के इंट्रोडक्शन को आज हम कंप्लीटली डिस्कस कर लेंगे। यूनिट फर्स्ट के इंट्रोडक्शन को आज हम कंप्लीटली डिस्कस कर लेंगे। तो अब हम बात करते हैं अपने Pharmacovigilance सब्जेक्ट के बारे में, पर लेकिन उससे पहले आपको एक जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि Pharmacovigilance जो सब्जेक्ट है ये आपका बहुत ज़्यादा लेंथी है, तो आप जितना हो सकता है आप अपने फ्रेंड सर्कल से मतलब एक दो यूनिट ऐसे करके कर सकते हो। मतलब पांच दोस्त हैं तो आप बोल सकते हो पांच दोस्त अपने में एक एक यूनिट डिवाइड कर सकते हो और आपको नोट्स भी मिल जाएंगे। हो पाता है जितना क्लियर मैं कर पाता हूँ उतना मैं आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा, उतने लेक्चर आपको प्रोवाइड करूँगा और लेक्चर की जो कंसिस्टेंसी होगी वो आपको प्रॉपर तरीके से मिलेगी। और इसमें जॉब का जो स्कोप होता है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना गया है, क्योंकि ये नया सेक्टर आया है तो जॉब वगैरह यहाँ पर ज़्यादा निकलती रहती हैं, ठीक है। तो इसलिए हम Pharmacovigilance को अच्छी तरह से मन लगा के, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, इसलिए हम इसे अच्छी तरह से पढ़ेंगे। तो Pharmacovigilance बेसिकली दो वर्ड से मिलके बना है। फार्माकोन ये एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है ड्रग सब्सटेंस या मेडिकल सब्सटेंस। विजिलिया बोल सकते हैं हम किसी चीज़ की विश्लेषण करना या किसी का जांच पड़ताल करना या किसी को ऑडिट करना, इंस्पेक्ट करना हमारा विजिलेंस कहलाता है। ये हमारा एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है टू कीप वॉच। इंट्रो में हम देख लेते हैं कि Pharmacovigilance होता क्या है, इसे हम पढ़ते क्यों। नॉर्मल अभी हमें इतना देखना है, DEFINATION की अभी हम बाद में बात करेंगे। तो आपने सिक्स सेम में मेडिसिनल केमिस्ट्री तो पढ़ी होगी, यूनिट फाइव में वहाँ पे हमारे ड्रग डिस्कवरी की बात होती थी। तो ड्रग डिस्कवरी अब ये तो है नहीं कि एक दो साल में हो जाएगी, कम से कम पंद्रह बीस साल तो लग ही जाते हैं एक ड्रग को डिस्कवर होने में। तो जब ड्रग डिस्कवर होती है तो वो क्या करती है कि आपके वो अलग कंपनी को भेज देती है कि हाँ भाई हमने ड्रग डिस्कवरी कर ली है, अब आपके अब आप क्या कीजिए, अब इसकी Pharmacovigilance की स्टडी कर लीजिए। क्योंकि जो कंपनी है उसने ड्रग तो डिस्कवरी कर दी, पर लेकिन उसे नहीं पता कि उसने जो ड्रग डिस्कवरी की है वो मार्केट में आने के बाद क्या-क्या इफेक्ट शो करेगी, किस का किसी को आ, मतलब किसको साइड इफेक्ट होगा, किसको एडवर्स इफेक्ट होगा, इन सभी के बारे में मतलब कुछ नहीं पता है कि क्या-क्या साइड इफेक्ट होगा। अभी वो नॉर्मल एक ड्रग है सिंपल। अब जो ड्रग डिस्कवरी है, ड्रग आपकी जैसे कोई भी है, ड्रग बन गई, अब ड्रग का क्या होगा, सबसे पहले अब जो ड्रग आपकी बन चुकी है, अब जो ड्रग बनी है, अब इसका सबसे पहले प्री क्लिनिकल ट्रायल्स होंगे। अब प्री क्लिनिकल ट्रायल्स क्या होते हैं ये आपको ईजिली पता ही है, मतलब एनिमल टेस्टिंग होगी वहाँ पे, ठीक है, एनिमल टेस्टिंग देखी जाएगी वहाँ पे आपके। फिर होंगे आपके क्लिनिकल ट्रायल्स। क्लिनिकल ट्रायल्स के अंदर आपके कितने होते हैं, फेज चार फेज होते हैं। सबसे पहले होता है फेज फर्स्ट, जिसमें आपके हम बोल सकते हैं बीस से तीस वॉलेंटियर्स लिए जाते हैं, हेल्थी वॉलेंटियर। और फिर आता है आपका सेकंड, सेकंड के अंदर ढाई सौ से साढ़े तीन सौ तक के जो पर्सनस होते हैं डिजीज़ टू डिटरमाइन, वो लिए जाते हैं। थर्ड आता है आपका, उसमें और ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है आपकी संख्या पर्सनस की, ठीक है, उसमें अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट डिजीज़ वाले पेशेंट को ड्रग दी जाती है। फिर नेक्स्ट वो आपके पोस्ट मार्केटिंग सर्विलेंस के अंदर आ जाता है। अब यहाँ पे क्या है, वो यहाँ पे आपके वो मार्केट में आ चुकी है, तो वो जो Pharmacovigilance टीम होगी वो भी उस ड्रग को मॉनिटर करेगी। उस ड्रग को मतलब कैसे मॉनिटर करेगी, जिसने वो ड्रग खाई है उस पर्सन की एज कितनी है, उसे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है पहले से, तो ये सारी चीज़ें भी वो मॉनिटर करेगी, वहाँ पे लिखेगी। और अगर उसे बाद में कोई प्रॉब्लम कॉज होती है या कोई साइड इफेक्ट कॉज होता है तो वो अपने वहाँ पे रिपोर्ट करेगी, ठीक है, रिपोर्ट करने का काम करेगी। अगर उसे किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़े, मतलब किसी भी रिपोर्ट की ज़रूरत पड़े या किसी भी प्रीवियस डेटा की ज़रूरत पड़े, तो वो ड्रग डिस्कवरी जहाँ से हुई है वहाँ से वो प्री क्लिनिकल ट्रायल्स की रिपोर्ट मांग सकती है, फेज़ फर्स्ट की, फेज़ सेकंड, थर्ड, किसी की भी वो रिपोर्ट वगैरह मांग सकती है। ये इतना हक होता है हमारे Pharmacovigilance का। तो अब हम बात करते हैं, आप सभी ने देखा होगा प्रीवियस में क्या होता है कि आपने सीबीआई देखी होगी, नॉर्मली हमारे जो बाहर होता है वो हमारी सीआई होती है, सीआईडी होती है, जो जांच पड़ताल करने का काम करती है, नॉर्मल इतना पता होता है। बट हम यहाँ पे क्या पढ़ने वाले हैं, Pharmacovigilance. तो जो विजिलेंस टीम होती है उसका फार्मा में क्या रोल होता है, तो बेसिकली फार्मा में हमारी जो रोल होता है, आप सभी ने देखा होगा किसी भी फील्ड में अगर कोई गलत काम होता है वहाँ पे वो क्या करती है, मॉनिटर करने का काम करती है और इंस्पेक्ट करने का काम करती है विजिलेंस टीम। तो जो फार्मा सेक्टर है उसमें हमारे Pharmacovigilance का काम क्या होता है, तो बेसिकली अगर हम इसकी बात करें तो ऐसे ही जो हमारा मेडिकल फील्ड है इसमें अगर ड्रग से रिलेटेड कोई भी एडवर्स इफेक्ट शो हो रहा है, कोई अदर प्रॉब्लम आ रही है ड्रग से रिलेटेड, तो उन सभी को हमारी Pharmacovigilance टीम क्या करती है, मॉनिटर करने का काम करती है, उनसे प्रिवेंट करने का काम करती है, उन्हें कंट्रोल करने का काम करती है। मतलब जो एडवर्स इफेक्ट है वो कॉज हो रहा है ड्रग की वजह से, उसी उसी को प्रिवेंट करना, उसको कंट्रोल करना हमारी किसका काम होता है, Pharmacovigilance टीम का काम होता है। उसे ऑडिट करना, इंस्पेक्ट करना, उस डेटा को बनाना, उस डेटा को रिपोर्ट करना हमारे Pharmacovigilance टीम का काम होता है। अब हम यहाँ पर देख लेते हैं DEFINATION की बात, क्योंकि DEFINATION बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो इन शॉर्ट एक और बार मैं आपको बता देता हूँ, Pharmacovigilance का बस एक ही काम है, वो ड्रग को, ड्रग के जो एडवर्स इफेक्ट होते हैं उन सभी को मॉनिटर करने का काम करती है, डिटेक्ट करने का काम करती है। बार बार जो मैं दोहरा रहा हूँ यही चीज़ आपको आगे भी आएगी सेम ऐसे ही, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद करके चलनी है। इसके DEFINATION की, तो डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग जो फार्म, जो pharmacovigilance है, the science and activities relating to the detection, assessment, understanding and prevention of adverse effect और any other drug related problems to medicines. इसका मतलब है जो मेडिसिन के द्वारा हमारे एडवर्स रिएक्शन कॉज हो सकती है उन्हें डिटेक्ट करने का काम करना, उन्हें असिस्ट करने का काम करना, understanding समझना है, उसे लिखना है, मतलब रिपोर्ट अब प्रिपेयर करनी है तो सिंपल सी बात है उसे समझना है कि भाई ये कैसे क्या हो रहा है, एडवर्स इफेक्ट कैसे कॉज हो रहा है, एडवर्स रिएक्शन है जो वो आ रही वो कैसे कॉज हो रही है और उसे कैसे प्रिवेंट करना है, यही हमारी सारी चीज़ें आपके pharmacovigilance कहलाती है। Particularly long term and short term adverse effect. मतलब है कि अब जो आपकी एडवर्स ड्रग रिएक्शन है वो आपकी कैसी भी हो सकती है, या शॉर्ट टर्म भी हो सकती है या लॉन्ग टर्म। ये सारी चीज़ें अभी हम आगे पढ़ेंगे जब हमारा सेकंड पार्ट आएगा introduction to the adverse drug reaction, उनके अंदर हम ये सारी चीज़ें देखेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा पूछ ली जाती है इसमें साइड इफेक्ट और एडवर्स इफेक्ट में क्या डिफरेंस होता है, या adverse effect adverse drug reaction में क्या डिफरेंस होता है, या एडवर्स इवेंट में क्या डिफरेंस होता है, इन सभी के बारे में हम यहाँ पर डिटेल स्टडी करेंगे सेकंड पार्ट के अंदर। बात करते हैं यहाँ पे आपके कि यूरोपियन कमीशन है उसने pharmacovigilance को कैसे डिफाइन किया था, उसने pharmacovigilance की जो DEFINATION थी वो कैसे दी थी। Science and process to monitor the safety of medicinal drug and take action for increasing the benefits and reducing risk of medicine. वही बात जो अभी हमने देखी थी, वही बात जो अभी हमने देखी थी ड्रग से रिलेटेड या मेडिसिनल ड्रग से रिलेटेड जो सेफ्टी है आपकी उसको मॉनिटर करना और उसकी वजह से जो भी एडवर्स इफेक्ट आ रहा है उन सभी को रिड्यूस करने का काम करना और उसकी एफिकेसी को, मतलब एफिकेसी या एक्शन को इंक्रीज करने का काम हमारे आपके pharmacovigilance का काम होता है कि जिससे क्या हो जो एडवर्स इफेक्ट आ रहे हैं वो आपके रिड्यूस हो जाएं और जो उसकी जो एफिकेसी है उसकी इंक्रीज हो जाए और उसकी जो सेफ्टी है उसे मॉनिटर करने का काम हमारे सारे के सारे pharmacovigilance का होता है। इंफॉर्मेशन रिसीविंग फॉर्म कैसे, मतलब जो रिसीविंग फॉर्म वगैरह होता है वो या जो इन्फॉर्मेशन होती है उसे हम कैसे कलेक्ट करने का काम करते हैं pharmacovigilance में। तो इंफॉर्मेशन रिसीविंग फॉर्म, अब जो pharmacovigilance की जो टीम होती है वो क्या करती है, अलग-अलग तो डिवाइड नहीं हो सकती, तो वो अपने एक सेक्टर को बना के रखती है, अपने सेक्टर को अलग-अलग डिवाइड करती है। क्योंकि जब कोई ड्रग पेशेंट, सिंपल सी बात है, जब वो आपके मार्केट में ड्रग आ जाएगी तो वो ऐसे एक एक पर्सन से तो पूछते नहीं फिरेंगे कि भाई आपको कौन सा इफेक्ट हुआ या आपको कौन सा साइड इफेक्ट हुआ, आपको कुछ, आपने ये वाली ड्रग ली तो आपको कोई प्रॉब्लम हुई क्या, ये सारी चीज़ें ऐसे नहीं पूछी जाएंगी। तो उसके लिए क्या होता है, वहाँ पर तीन चीज़ें बनाई गई थी, health care provider, pharma companies and direct patient. अब वहाँ पर जो pharmacovigilance की टीम होती है वो क्या करती है, हेल्थ केयर जो प्रोवाइडर होते हैं, मतलब जो हेल्थ डायरेक्टली हेल्थ केयर के पास जाते हैं, वहाँ से वो पूछते हैं कि भाई आपके पास कैसा डेटा है, आपने जैसे कि एक महीने का डेटा ले लिया कि भाई एक महीने के अंदर हमने इतनी पर्सनस हैं या इतने पेशेंट हैं उनको मेडिसिन दी थी आपकी, उसकी वजह से ये ये साइड इफेक्ट शो हुआ है, तो उसका एक डेटा चेक करती है pharmacovigilance team health care provider से लेके। ऐसे ही वो क्या करती है, फार्मा कंपनी से भी ले सकती है। अब फार्मा कंपनी से कैसे लेगी कि जब आपकी ड्रग डिस्कवरी हुई थी तो वहाँ पे कुछ ट्रायल्स वगैरह हुए थे, जैसे pre clinical trials, clinical trials में आपके phase first, phase second, phase third, तो इनकी भी रिपोर्ट वगैरह होती है या डेटा वगैरह होता है, उन सभी को भी हमारी जो Pharmacovigilance टीम होती है वो चेक करने का काम करती है। और डायरेक्ट हमारे जो पेशेंट होते हैं उनसे भी वो इंटरेक्ट कर सकती है कि आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई ये सारी चीज़ें लेने के बाद, आपकी बॉडी में क्या क्या इफेक्ट आपको लग रहा है, हेडेक वगैरह, डिजीनेस वगैरह, नोजिया, वोमिटिंग, वही सारी चीज़ें ये Pharmacovigilance टीम पूछती रहती है। अब हमारे जो Pharmacovigilance टीम ये पूछती क्यों है, क्या कारण है, तो इसका मेन कारण होता है कि जैसे कि हमारी ड्रग डिस्कवरी हुई तो सिंपल सी बात है वो क्या करते हैं, सबसे पहले Pharmacovigilance टीम के पास भेजते हैं, जिससे कि उन्हें पता चल सके कि उनकी ड्रग जो उन्होंने डिस्कवरी की है उस ड्रग की, उससे कौन-कौन से साइड इफेक्ट शो हो रहे हैं, क्या एडवर्स इफेक्ट शो हो रहे हैं, क्या इवेंट्स हो रहे हैं, किसके साथ इंटरेक्ट कर रही है, ये सारी चीज़ों के बारे में हमें पता होता है। ठीक है, बात करते हैं इसके ऑब्जेक्ट की। सबसे पहला एम है to improve patient care and safety. इसका मतलब है जब एडवर्स इफेक्ट आएगा ही नहीं तो पेशेंट केयर तो सिंपल सी बात है इम्प्रूव होगी ही होगी। ठीक है, to improve public health, public health भी इम्प्रूव होगी। To provide medicine and all medicine and paramedical safe services, मतलब है जो भी आपकी पैरामेडिकल सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं मेडिकल से रिलेटेड, उनमें क्या होगा कि जो एडवर्स इफेक्ट के चांसेस होंगे वो बहुत ही कम होंगे, क्योंकि पैरामेडिकल सेफ सर्विसेज बहुत ज़्यादा हाइजीनिक होती हैं। ठीक है, उनमें क्या होगा, जो भी आपके एडवर्स इफेक्ट होंगे उनके चांसेस बहुत ही कम होंगे। To assess benefit risk and effectiveness of medicine, मतलब है जो भी ड्रग के रिस्क हैं बेनिफिट हैं वो सब मॉनिटर होंगे और इफेक्टिवनेस ऑफ मेडिसिन तो आपकी बेहतरीन होगी ही होगी, क्योंकि वो क्या है कि रिस्क वगैरह हैं उन्हें भी मॉनिटर करने का काम करते हैं और आपके बेनिफिट हैं उन्हें भी बार बार मॉनिटर कर रहे हैं, तो सिंपल सी बात है जो ड्रग की एफिकेसी होगी वो तो आपकी नेक्स्ट लेवल की होगी ही होगी। नेक्स्ट है आपका to promote education and clinical training. इसका मतलब है जो Pharmacovigilance की टीम होती है या Pharmacovigilance होता है वो क्या करता है, जो क्लिनिकल ट्रेनिंग्स वगैरह होती हैं उन्हें प्रमोट करते हैं, उन्हें एजुकेट करने का काम करते हैं। जितनी भी एडवर्स इफेक्ट साइड इफेक्ट हैं वो हमारे क्लिनिकल ट्रायल्स में पता चल जाए तो बेहतरीन ही होगा, क्योंकि मार्केट में जब आ जाएगी तो ज़्यादा प्रॉब्लम कॉज होगी, क्योंकि मार्केट में अलग अलग टाइप के आपके पर्सनस होते हैं। ये तो है नहीं कि सभी की बॉडी में वो एक जैसा काम करेगी, सबकी बॉडी अपनी एक अलग घर है तो वो अलग अलग ही काम करेगी।
To promote rational and safe use of medicine. अब हम बात कर लेते हैं इसके स्कोप के बारे में। तो स्कोप क्या होता है? बेसिकली स्कोप होता है आपका किस मतलब जो pharmacovigilance सेक्टर है वो कहाँ कहाँ पे काम करता है, कैसे काम करता है, वो हमारे स्कोप के अंदर आ जाता है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो एडवर्स ड्रग रिएक्शन, इसका मतलब होता है आपके एडवर्स ड्रग रिएक्शन का कि जो pharmacovigilance की टीम होती है वो एडवर्स ड्रग रिएक्शन को भी मॉनिटर करने का काम करती है। जब कोई ड्रग होती है मार्केट में आई, मार्केट में आने के बाद वो आपके इंडिविजुअल पर्सन में आपके अलग अलग इफेक्ट शो करेगी, क्योंकि सबकी बॉडी एक जैसी नहीं होती, अलग अलग होती है। किसी के में साइड इफेक्ट शो कर रही है, किसी के में साइड इफेक्ट शो नहीं कर रही, किसी के में इफिकेसी ही बहुत कम आ रही है। अब ये सारी चीज़ें कैसे हो रही हैं, वो सारी की सारी हमारी pharmacovigilance मॉनिटर करने का काम करती है, उन्हें इंस्पेक्ट करती है, ऑडिट करती है, चेक करती है, रिपोर्ट बनाती है। वो सारी चीज़ें हमारे pharmacovigilance का काम होता है। एडवर्स ड्रग रिएक्शन का मॉनिटर करना, इंटरेक्शन ऑफ मेडिसिन्स, अब इंटरेक्शन ऑफ मेडिसिन्स है, ये भी सारी चीज़ें मतलब जो ड्रग है आपकी इंटरेक्ट तो नहीं हो रही कहीं दूसरी ड्रग के साथ, ये सारी चीज़ें भी चेक करने का काम हमारा किसका होता है, pharmacovigilance का होता है। मेडिकल एरर को चेक करना, सब सब स्टैंडर्ड मेडिसिन्स होती हैं, मतलब आपकी जो नकली दवाएं होती हैं बहुत ज़्यादा मार्केट में आ जाती हैं बहुत जल्दी, खासकर जो पैरासीटामोल है इसकी आपने हज़ारों दवाई देखी होंगी भाई, हज़ारों ब्रांड हैं अलग अलग, अब पता नहीं इन्हीं के बीच में कोई नकली दवा आ गई तो आप तो नहीं पहचान पाओगे, पर लेकिन जो pharmacovigilance की टीम होती है वो आपकी ईजिली तरीके से पहचान जाएगी। एब्यूज़ और मिसयूज़ ऑफ मेडिसिन्स, इसका मतलब क्या है, जो कोडिन है, आप सभी ने पता ही होगा कोडिन के बारे में, वो कफ सिरप की तरह यूज़ कर दी जाती है वैसे, पर लेकिन आजकल उसे नशे की तरह यूज़ कर रहे हैं। जैसे चीज़ें भी हमारे pharmacovigilance मॉनिटर करने का काम करती है कि किसी मेडिसिन का एब्यूज़ या मिसयूज़ वगैरह तो नहीं हो रहा। लेक ऑफ एफिकेसी को भी मॉनिटर करने का काम करती है। अब यहाँ पे ये आप सभी सोच रहे होंगे कि ये क्या बना दिया, मतलब अलग ही टाइप का। ये जो है ना ऐसे ही आपको एग्जामर में ड्रॉ करना है, क्योंकि जो ऐसा ही आपको ये ड्रॉ करना है, क्योंकि अगर आप ऐसे एग्जाम में बनाते हो ना तो भाई जो एग्जामर होता है ना वो चेक करने वाला, वो बस मेन फोकस करता है कि भाई आप वही चीज़ लिखो जितनी की ज़रूरत है, कि वो इजीली समझ सके। तो आपको ये सारी चीज़ें वहाँ पे ऐसे ही डिफाइन करनी है। अब हम देखते हैं कि product cover by the pharmacovigilance. अब यहाँ पे बोला गया था कि रिसेंट ईयर में आपके जो pharmacovigilance बस आपकी कॉन्वेंशनल मेडिसिन को ही नहीं बल्कि ये जो प्रोडक्ट वगैरह होते हैं उनको भी अपने अंदर मॉनिटर करने का काम करती है। जैसे कि आपकी कुछ मेडिसिन्स होती हैं। अब मेडिसिन्स क्या होते हैं pharmacovigilance में, सबसे पहले कि जो भी उसके साइड इफ़ेक्ट होंगे, एडवर्स इफ़ेक्ट होंगे, एडवर्स ड्रग रिएक्शन होंगी, मेडिकल एरर होंगे, इंटरेक्शन होंगे, उन सभी को मॉनिटर करेगी, चेक करने का काम करेगी pharmacovigilance टीम। तो वही सारी चीज़ें। हर्बल प्रोडक्ट वगैरह होते हैं जैसे कि आपके मार्केट में बहुत ही ज़्यादा आते हैं, रामदेव बाबा मज़े से चल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें भी हमारे इसके अंदर आ जाती हैं। बायोलॉजिकल प्रोडक्ट वगैरह होते हैं वो भी हमारे Pharmacovigilance के अंदर आते हैं मॉनिटर करने के लिए। ब्लड प्रोडक्ट होते हैं, वैक्सीन्स वगैरह आप बहुत ही अच्छी तरह से जानते ही हैं। मेडिकल डिवाइसेस में जैसे कि आपके ऑक्सीजन डिवाइसेस होते हैं, पेस मेकर्स होते हैं, इन सभी को भी ऑडिट करने का, मॉनिटर करने का काम करती है हमारी pharmacovigilance team. And traditional complementary को भी चेक करने का काम करती है Pharmacovigilance टीम। तो I hope आप सभी को आज का लेक्चर अच्छी तरह से समझ में आया होगा। तो अभी तक कोई क्वेरी होती है तो मुझे कमेंट में करके बताएं, मैं उसे सॉल्व करूंगा। और नोट्स की टेंशन नहीं लेनी, नोट्स जैसी हमारी फर्स्ट यूनिट कंप्लीट होती है मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा। नेक्स्ट लेक्चर में जय हिंद, जय भारत।